असलाम लेकूम आज की मेरी रेस्पी है पिजिंगर मुझे अमीद है कि आपको मेरी रेस्पी जरूर फ़संद आएगी मैंने पुरी कोशिश की है कि आप सबको असानी से समझा जाजाएं मैंने इस रेस्पी में जिंगर पैटी और मिनी पीजा से बर्गर बनाया है इसलिए इसका नाम पिजिंगर है इस रेस्पी के लिए मैं सबसे पहले इसका मिक्सर बनाऊंगी इसके लिए मैंने आधा कब नीम गरम पानी आनीवान 20 मिली नीटर पानी लिया है नमाग आदा चाय का चमच चीनी तीन काने के चमच जीज़ चाय का चमच और ओयल दो खाने के मैंने एक चिकन ब्रेस्ट 150 ग्राइम का लिया है और इसे दर्म्यान से बटरफ्लाइ के दरा काट लिया है अब मैं इसे हैमर से फ्लाइटन कर लूगी यानि गूट लूगी चिकन को मैणिड तक लिए के लिए जो इंopedिन्स यूज़ की हह अनमस्धा चायका चमच अब चिकन पर सत्हाओं मस्तर पाउडर, चिकन पाउडर नमा खुडी गाली मिर्च, कश्मीरी लाल जाण Summit जाल यानिक्स मेड़ा थोड़ा थोड़ा गुनती जाओंगी मैंने बारा मिनट तक डो को गुलना है बारा से पंदरा मिनट तक डो को गुलना जरूरी है अब मैं इस पर ओल लगा कर इसे कवर करके किसी गरम जगा पर 45 मिनट के लिए रख तूँगी जिंगर पैटी के फ्लोर के लिए जो इंग्रीडियन्स यूज किये हैं उन में सबसे पहले है लाल मिर्श पाउडर एक खाने का चमच, मस्टर पाउडर एक खाने का चमच, चिकन पाउडर एक खाने का चमच, कुटी गाले मिर्श एक चाय का चमच, नमक एक खाने का चमच, बेकी पाउडर एक खाने का चमच, और मैदा एक किलो अब मैदे में लाल मिर्श पाउडर, मस्टर्ड पाउडर, चिकन पाउडर, कुटी गाले मिर्श, नमक और बेकिंग पाउडर डाल कर अथी तरह मिक्स करूंगी मैं ने एक बड़ा अंडा लिया है और इस में दो खाने के चमर दूट डाल कर मिक्स कर लिया था अब मैं मैदे के मिक्सर में चिकन को कोड करूंगी, मैं पांच मिनट तक चिकन को मैदे में अच्छी तरह रोल करूंगी पांच मिनट कोट करने के बाद अंडे के मिक्शर में डिप करूंगी और फिर से मैदे में पांच मिनट तक अच्छी तरह रोल करूंगी अच्छी तरह रोल करने के बाद मैं इसे ऑईल में डिप फ्राइ करूंगी मैं पांच मिनट एक साइट से और पांच मिनट ही दूसरी साइट से दर्म्यानी आश पर पकाऊंगी जिंगर पैटी पक कर त्यार हो चुका है मैं देखो 45 मिनट सो चुके हैं अब मैं ऐसे हाथ से हलका सा प्रेस करूंगी अब मैं मिनी पिज़ा बनाऊंगी मैं दो एक साइट के पेड़े बनाऊंगी और हाथ से हलका सा प्रेस करके मिनी पिज़ा के लिए शेप बना लूँगी मैंने पिज़ा पैन को ओल से ग्रीस कर लिया था अब मैं एक खाने के चमच पिज़ा सॉस डालूंगी अब थोड़ी मौजरेला और चैडर चीज डालूँगी अब पके चिकन के कुछ पीस डालूँगी अब फिर से चीज डालूँगी अब ब्लैक ओलिफ्स डालूँगी ब्लैक ओलिफ्स डालने के बाद दो चुटकी कुटी लाल में छुरक दूँगी मैं दम्यानिया आज पर मिनी पीजा को 15 मिनट के लिए पतीली में बेख करूँगी मैंने पतीली के बेज पर कुछ पत्थर रखकर ऊपर एक स्टेंड रख दिया था 15 मिनट हो चुके हैं मिनी पीजा पकर त्यार है मैं नीचे से भी आपको दिखा देती हूँ यह बिल्कुल भी नहीं जला है याउकर मैंने श्टेंड रखा भाता और उसके उपर रखने से नहीं जलता अब मैं मीनी पीजा पर जिंगर पैटी रखोगी और पैटी के उपर दूसरा मीनी पीजा रखोगी अगर आपको पसंद हो तो ओपर से आप कुटी लाल मिर्च भी छड़क सकते हैं पसिंगर सर्फ करने के लिए रेडी है इसे गरम-गरम केचप के साथ सर्फ करें मुझे अमीद है कि आपको मेरी ये रेस्पी जरूर पसंद आई होगी अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आई है तो इसे लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्स्ट्राइब कर लीजिए ये बिल्कुल फ्री है और साथ में लगी बैल आइकन को भी जरूर प्रेस करें क्योंकि इससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी मेरी वीडियो को इन तक देखने के लिए बहुत शुक्रिया पर से नई वीडियो के साथ हाजर होंगी तब तक आप सब लोग अपना ख्यार रखें अल्ला हाफिस